सत्रा साथ सो पचास के उपर ग्लोबल मार्केट अभी भी सुस्त हैं डाउ फ्यूचर्स करीब डेड़ सौ अंक नीचे हलकी रिकवरी यहां पर भी आईथी पर वापिस विसल गए है नाजडाक फ्यूचर्स सर्फ डेड़ परसें नीचे है अब वजय हम बात करें नहीं करें चुप चुप के तो लोग बात करी रहें वोटसप उनिवरसिटी पर ट्विटर पर और वो यह कि आज को कि मुड़ीस की मीटिंग है वित्तमंत्री जी के साथ में तो उसमें रेटिंग बढ़ाने इंडिया की रेटिंग बढ़ाने पर कुछ आ जाये कर जाये मेरा ये समझ जाये विचार हो सकता है बातचीत हो सकता है वित्तमंत्री जी कहेंगी भी हम इतना अच्छा कर रहे हैं कोई वजय नहीं कि आप रहे हमारी रेटिंग ना बढ़ाएं वेक्सिनेशन में हम सबसे आगे हैं रीकवरी में हम सबसे आगे हैं सब कुछ है पॉइंट से हम बढ़ाएं लिखिन क्या कल सुबर रेटिंग अप्रेड होगा मुझे नहीं पता इतना जल्दी नहीं होता आप पॉइंट्स रहे हैं और बंडर मुझे नहीं होता? कर अई होगी होगी मुझेप पता और रेटिंग पर चरच्छ उगी है यह नहीं पता बड़ेगीन बड़ेगी यह नहीं पता सो हमें यह पता नहीं है लेकिन होजब सकता है, इस उमीद में मार्केट ओपर अगाए हो तो आपको सिफ यह करना है क्या होगा वो पता नहीं इसलिए कर आप व्यू थोड़ा सा लंबा रखे हैं तो आप अपनी हेज़ पोजिशन को होल करके चले कोई दिककत नहीं और अगर आपका शोर्टरम यूर आपको रिस्क नहीं चाहिए समझो कल फिर 1760 दिखे तो आप डर करेंगे तो नहीं ना अगर वो है तो कम कर लो और नहीं तो कोई बात दी अगर समझे और मुडिस की रेटिंग नहीं आए कुछ नहीं आए और वापस 1760 तो ठीक है कोई बात नहीं चलता है तो आपको पोजिशन को करने है मार्केट में क्या होगा वो प्रेडिक करने की नहीं परता मुझे तो कम से कम नहीं परता क्या होगा इसलिए आप अपनी थोड़ी पोजिशन हलकी कर लो जहां प्रफिट हो रहा है जहां आप कोस्ट के आसपास है जहां नुक्सान कम कर सकते हैं फिर मोका मिले कहां है 365 दिन है उसमें से करीबन करीबन दिन शनीवार बाजार पर स्ट्राटिजी थोड़ा लाइट हो जाए थोड़ा कॉशियस रहें अच्छी रिकवरी आई है अगर आपने भरोसा रखा तो पैसा भी कमाया होगा अब पोजिशन हलकी करके चल जाए कल की कल दिखी जाएगी बाजार में